डिप्लोमा की सभी बच्चों का, मेरी ओनलाइन क्लास में स्वागत है, सबसे पहले आप लोग को धेर सारी सुखकाम नाएं, कि आपका जो आगामी एक्जाम है, जो आपका सेमस्टर का एक्जाम है, वो बहुत ही अच्छा आप लोग का हो, और आप अच्छे से प्रिपरेश जम था, और अब हमें अपनी त्यारी कैसे करनी होगी, इन सभी बातों पर हम बात करेंगे, और हमारा फोकस इस बात पर होगा, कि आप अधिक से अधिक नंबर कैसे गेन कर पाएंगे, तो बहुत ये इंट्रेस्टिंग वीडियो बेस को बनननी जा रहा हूं, और जो बच् सभी को पता है, कि बहुत अभी दिसंबर तक जो है, इन्होंने एड्मिशन की प्रक्रिया को सुरू रखा था, तो बहुत से बच्चे हैं, जो अभी दिसंबर में बच्चों ने एड्मिशन लिया है, तो ऐसे में बच्चे एक महिना ही क्लास कर पाएं, कहीं कहीं क्लास भी वो आगे बढ़ गया है तो बिल्कुल इसका फायदा उठाने का समय बाया है इसको बिल्कुल ऐसा नहीं लेना है कि नहीं बहुत लंबा चला जाएगा फरवरी तक चला जाएगा तो मुझे लग रहा कि फरवरी तक जाएगा और जनवरी का आखरी हफता हो सकता है कि examination तो फिर से आपको residual कर दिया जाए तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि जो समय हमें मिल रहा है इस समय उसका अच्छे से अच्छा उपयोग करें आप क्योंकि देखें ये प्लस पॉइंट हमारे साथ हम है कि माली से हमने preparation किया और माली जे 15 दिन या 20 दिन मिल गया है तो उसको हम जितनी अच्छे तरीके से उपयोग कर पाएंगे उतने ही number अच्छे आएंगे तो बिल्कुल ऐसा नहीं जाने देना है कि अब ठंडा का मौसम चल रहा है तो फिर अब पढ़ाई छोड़ दिया पोश्ट पोंड हो गया बिल्कुल ले अब और ज़्यादा ध्यान देनी के आउशकता है और अब self study के आउशकता है खुद से जिन चीजों से आपने notes बनाए थे जिन किताबों से आपने पढ़ा था उन सब पर focus करने के आउशकता है अगर कोई side book आपने लिया है तो side book को भी थरोली पढ़िए और ऐसा नहीं कि सारा का सारा समय किसी एक subject को आप दे ऐसा भी नहीं करना है ऐसा बिल्कुल नहीं करना है कि बस के वर एक subject math लगाए जा रहे है math लगाएं बिल्कुल लगाएं लेकिन उसके साथ physics को भी आप एहनियत दीजिए chemistry को भी लीजिए communication skill को भी दीजिए और ED का भी अभ्यास करिए number तो भी समय पास होना है ना तो number तो सब से आपको चाहिए तो सारी subject को आप जो है लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि communication skill छोड़ लिया उसको भी number चाहिए ना उसको भी पढ़ना है ऐसा नहीं हो सकता chemistry छोड़ लिया है नहीं यह आखिर में पढ़ा जाएगा उसमें भी पास होना है उसमें भी अच्छे number आपको चाहिए तो उससे भी पढ़ना पढ़ेगा एक routine के form में पढ़िये जिससे एक दिन में कोई भी subject छूटने ना पढ़े random पढ़ेंगे तो फिर छूट जाएगा आज आपने math उठाया तो math करते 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 साम हो गया इसके अब फिर मन नहीं कर रहा है तो फिर फिर छूट रहा है तो ऐसा tentable set करिये इस सारी subject को कम से कम दो घंटे का समय मिल सके कम से कम otherwise फिर last moment फिर फिर कितना ज़्यादा याद कर पाएंगे अभी से आपका देखा रहेगा अभी से याद किया हुआ रहेगा तो revision करने की आउशकता होगी तो वो आपके लिए काफी अच्छा होगा अगर इस समय नहीं देख पाएंगे तो फिर आगे चल करके और ज़्यादा दिक्कतिया आपको आएंगे तो यह मेरा सबको suggestion है कि जो भी समय मिला है उसका अच्छे से सदुपयोग करिए इधर उधर जाने से बचे ठंडा का मौसम है और सुबा से ले करके सांत्या का आपको बहुत अच्छा स्लोट मिल जाएगा एक बात और है स्वास्त पर धिखान जरूर दीजेगा अब इस मौसम में आसा नहीं चलेगा कि चलो सुबा नहीं खाना खाते है या राते बिना खाना खाए सो गए ऐसा नहीं होना चाहिए otherwise आपके जो side effects का बहुत ज़्यादा आपको पढ़ेगा आप दिमार हो सकते हैं क्योंकि इस समय जो है बॉड़ी को एनरजी की ज़ादा आशकता होती है तो इस समय जो है energetic food लीजिये salad खाईए, गाजर का उपयोग करे और साका हरी भोजन करे रात के समय जो है सुपाच भोजन करे यह बहुत ज़रा आशक है तो यह कोसिस करिए और खुद से बना ले रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है बहुत से से बच्चे हैं जो hostel में ले रहे हैं बाहर रहके पढ़ते हैं उनके लिए बहुत business बात है कि खुद से बना रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है बहुत बढ़िया हैं कर रहे हैं अगर नहीं हो पा रहा है तो arrange कर लें, एक हपते के लिए मैं बार बार कहता हूँ कि एक हपता आप बाहर से भी ले सकते हैं खाना, उसको भी arrange करके, किसी भी तरीके से मतलब एक balance बना के रखिए, कि जिससे आपके पढ़ाई भी disturb ना हो, और इसका पूरा से पूरा फायदा उ है, और तब तो समझे कि दो दिन चला जाएगा वैसी, तो पढ़ाई करने के लिए स्वस्थ होना बहुत जुरूरी है, तो ये सब के लिए मैं कह रहा हूँ, कि पढ़ाई करेंगे, करेंगे, लेकिन अपने स्वास्थ पर भी उतना ही ध्यान देंगे, और फिर सिक बार मैं पोस्ट मॉन्ट होगा, इससे जदा पोस्ट मॉन्ट नहीं होगा, अधर्वाइस जो अगला सेमिस्टर है, वो डिले हो जाएगा, तो दो हपता मैं मान के चलो, दो हपता से 20 दिन हो सकता, इससे अधिक नहीं हो सकता है, तो बहुत अच्छी बात रहेंगी, कि पूरे समय को आप अच्छी से यूटलाइस कर लीजे, जितना अच्छा यूटलाइजेशन आप कर सकते हैं, वो आपके लिए बेनिफीशल है, अगर आप अभी भी नहीं पढ़े हैं, तो उन बच्चों के लिए भी मौका है, ऐसे बच्चे जो किसी कारणवस नहीं पढ़ पाए हैं, कि एक अच्छा मौका मिला है, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया कि थोचा मोटिवेट आप हो जाएं, कि ये इस मौके को पूरा का पूरा अपने साइड में करिए, क्योंकि ऐसा मौका जल्दी मिलता नहीं है, और सपोज कर ये साथ तरिक्स एक्जाम होता, तब एक्जाम द कुछ चूटा हुआ है, मैं अभी नहीं पढ़ पाए थे, CS में कुछ बाकी रह गया था, उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है, कि समय मिला है, उसको अच्छे से बढ़ ले, तो ये वीडियो आप लोग के लिए बनाया था, कि आने वाले समय में आप किस तरीके से फोकस करें अपनी चीजों को, और जितना अच्छा फोकस करेंगे, उतने अच्छे नमबर पाएंगे, इबर पुना, सभी को नए वर्स के सुख कामना है, और आने वाले समय में आप अच्छे नमबर गेन करें, अच्छे नमबर से अगले समस्टर में जाएं, सभी पास हो करें, स